हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master. तो अभी हम बात करने वाले हैं शेख जमाल और यहाँ पर सिनेपुर क्रिकेट क्लब के बीच में होने वाले आज के ढाका टी ट्वेंटी के दूसरे मुकाबले की। दोनों ही टीम्स दो दो मुकाबले खेल चुके हैं, दोनों ही टीम्स की परफॉर्मेंस कंसिस्टेंसी से ठीक ठाक रही है। बट अभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि भैया डिफरेंशियल पिक्स क्या हैं, कौन से प्लेयर्स हैं जो आपको इस मुकाबले में जिता सकते हैं। कॉमन पिक्स के साथ तो आप नहीं जीतने वाले हो, उस चीज़ की गारंटी मैं अभी आपको यहीं पर बैठे बैठे दे सकता हूँ बिना प्लेइंग इलेवन आए कि भैया कॉमन टीम लेकर जाओगे नहीं जीत पाओगे, क्योंकि सबके सब वैसे ही सोच रहे होंगे जैसा आप सोच रहे होगे, तो वो देखकर चलना है आपको। शेख जमाल और यहाँ पर अगर आप देखो सिनापुर के बीच में मुकाबला होने वाला है, Shere Bangla national cricket stadium Mirpur में आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। फोर जून मतलब आज के दिन एक बजे आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा डी स्पोर्ट्स। जैसे मैंने आपको बताया भैया मेरी टीम में तो आता नहीं है, अगर आपके में आता तो आप देख लेना लाइव इस मैच को। अब अगर आप यहाँ पर बात करोगे, शेख जमाल अपना पहला मुकाबला जीत कर आए, दूसरा मुकाबला हार कर आए, बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं। और अगर आप देखोगे यहाँ पर SCC की टीम, सिनेपुर की टीम अपने दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आई है। सिनेपुर की टीम की परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं है। pitch report की अगर आप बात करो तो भैया यहाँ पर अगर आप देखो कंटिन्यूसली मुकाबले खेले जा रहे हैं इस पिच के ऊपर, तो पिच अब थोड़ी सी ज़्यादा थकने लग पड़ी है, मतलब स्लो हो चुका है सरफेस। तो अगर आप देखो करीब करीब 140-150 रन अगर बन जाते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रन है। सिनेपुर क्रिकेट क्लब की अगर आप बात करोगे, अपने भैया दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आए हैं। यहाँ पर टी हसन तीस रन और इक्कीस रन, दोनों मुकाबलों में बढ़िया परफॉर्मेंस। उसके बाद शब्बीर हुसैन दस रन और पंद्रह रन। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे रकीबुल इस्लाम आपके पास है पच्चीस रन के साथ एक विकेट और अट्ठारह रन। फिर उसके बाद टी हैरिडे के उनतीस रन की पारी रही और ये प्लेयर लेकर आ रहा है रिस्क। क्या टी हैरिडे को हम लेने वाले हैं या नहीं लेने वाले हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। एम इस्लाम आपके पास है बीस रन के साथ ज़ीरो रन। उसके बाद यहाँ पर मरितुंजॉय आपके पास है, मरितुंजॉय की अगर आप बात करो ज़ीरो और दो। उसके बाद अगर आप देखोगे एस हफीक आपके पास है बारह रन और चार रन। उसके बाद रबीउल इस्लाम आप रबीउल हफीक आपके पास है सोलह रन। उसके बाद सुमन तेईस रन के साथ दो विकेट, चार रन के साथ एक विकेट। उसके बाद हसन मुराद आपके पास है एक रन के साथ एक विकेट और टी इस्लाम ने बैक टू बैक दोनों मुकाबलों में विकेट चटकाई है। बढ़िया परफॉर्मेंस रही है इस प्लेयर की। अब अगर आप देखोगे आपके पास आर इस्लाम है चार ओवर में विकेट इसने एक भी नहीं चटकाई। सुमन ने चार ओवर में एक मेडन के साथ एक विकेट, हसन ने चार ओवर में एक विकेट चटकाई है। अब अगर आप देखोगे आर इस्लाम ने तीन ओवर में एक भी विकेट नहीं चटकाई। टी इस्लाम ने अगर आप देखो चार ओवर में तीन विकेट और यहाँ पर शब्बीर हुसैन बॉलिंग करवा रहा था, तीन बॉलें अपनी कंप्लीट करवाई और उसके बाद सामने वाली टीम ने रन चेस कर लिए। तो एक ही ओवर बचा था और ये आखिरी में आकर ओवर करवा रहा था। उसके बाद अगर आप देखो शेख जमाल आपके पास हैं, शेख जमाल की टीम की अगर हम बात करें, अपना पहला मुकाबला बहुत बढ़िया तरीके से जीत कर आए, दूसरा मुकाबला अपना हार कर आए हैं। यहाँ पर शौकत अली ने थर्टी एट और थर्टी थ्री रन की और इसकी सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस परसेंट है, मुझे नहीं पता क्यों। फिर उसके बाद अशरफ थर्टी एट और फोर्टी वन रन, दोनों मुकाबलों में बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। नसीर हुसैन बीस रन, उसके बाद नूरुल हसन आपके पास है बाईस और ग्यारह, उसके बाद टी हैदर सत्रह रन की पारी रही है। ज़हीर रहमान की अगर आप बात करो पंद्रह और इक्कीस, उसके बाद अगर आप देखो है शुभो बारह रन और ग्यारह रन, उसके बाद ए हफीक आपके पास है एक विकेट और दो विकेट, बैक टू बैक आपको विकेट्स लाकर देकर गया है। उसके बाद ई सनी की सिलेक्शन कम है, ई सनी को आप ट्राई कर सकते हो, मैं भी ये सोच रहा हूँ, बट मेन प्रॉब्लम क्या है कि भैया शकील ने आपको कंसिस्टेंसी दिखाई है, तो अब शकील को ड्रॉप कर कर ई सनी को लोगे तो बहुत बड़ा रिस्क है, तो इसीलिए अभी के लिए मैंने ई सनी पिक नहीं करा है। बट अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो ई सनी को पक्का ट्राई करना है, ई सनी को ड्रॉप मत करना। अब अगर आप देखोगे आपके पास इबादत हुसैन तीन ओवर में विकेट इसने एक भी नहीं चटकाई, नासिर हुसैन तीन ओवर में एक मेडन इसने करवाया, एच ए हफीक की अगर आप बात करो दो विकेट इसने चटकाई है। उसके बाद शुभो दो ओवर में विकेट इसने एक भी नहीं चटकाई, एस शकील तीन ओवर में एक विकेट। उसके बाद ई सनी अपना तीसरा ओवर कंप्लीट करवा रहा था, परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं। ज़हीर की अगर आप बात करो, ज़हीर यार ये स्पिन बॉलर था बट ये बॉलिंग करवा नहीं रहा, मुझे समझ नहीं आया क्यों नहीं करवाई इसने। तनवीर की अगर आप बात करो एक ओवर में तेरह रन इसने दिए, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी रही नहीं। अब अगर आप एक चीज़ देखो, ज़हूर ना बॉलिंग एक ही ओवर करवाई इसने, पहले मुकाबले में इसने बॉलिंग ही नहीं करवाई, तो वो देखकर चलना कि यार ये प्लेयर्स कोई भी प्लेयर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जा सकता है। मैं ज़हूर का पिछले मुकाबले में था यार कि ज़हूर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जाएगा, विकेट विकेट लेकर जाएगा, बट ज़हूर ने वैसा कुछ करा नहीं, टीम ने उससे वैसा कुछ करवाया ही नहीं। अब अगर आप देखो आपके डिफरेंशियल पिक, यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में तो मेरे लिए नूरुल हसन ही बढ़िया है। एम इस्लाम एंकॉट एक बहुत रिस्की ऑप्शन होने वाला है, ट्राई करने वाले हो तो ग्रैंड लीग में करना, स्मॉल लीग में नहीं। उसके बाद अगर आप देखो M Ashraful common pick, N Hussain common pick और यहाँ पर टी हसन कॉमन पिक। अब एक चीज़ है यहाँ पर, एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देने में दिक्कत हो रही है ना, एन हुसैन को दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। एन हुसैन बॉलिंग भी करवा कर देकर जाएगा, सामने वाली टीम को आउट जल्दी कर सकता है। तो अभी मैं आप ही के सामने कैप्टन वाइस कैप्टन बदलने वाला हूँ, मैं भी यही सोच रहा था कि यार बदलते हैं, कुछ अलग करते हैं। अब चौथा प्लेयर मेरे पास एस अली है, सबके सब जा रहे हैं टी हैरीडे के साथ, मैं जाऊंगा शौकत अली के साथ। आपके ऊपर ऑप्शन है, आप शौकत अली को लेकर जाना चाहते हो या नहीं लेकर जाना चाहते हो, वो ऑप्शंस पूरे आपके ऊपर हैं कि भैया मुझे शौकत लेना है, मुझे नहीं लेना है। मेरे हिसाब से शौकत बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। टी हैरीडे बॉलिंग नहीं करवा रहा है, अगर टी हैरीडे बॉलिंग करवाता तो मैं इसे पक्का लेकर जाता, फिर तो कोई ऑप्शन नहीं था कि मैं टी हैरीडे को ड्रॉप करता, बट अभी के लिए मैंने ड्रॉप करा है। और ए हफीक आपके पास हैं, एस खान आपके पास और आर इस्लाम, तीनों प्लेयर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। टी हैरीडे आपके लिए एक रिस्की पिक रहने वाला है। ज़हूर को ट्राई कर सकते हो बट टीम बॉलिंग नहीं करवा रही है, तो इस वजह से मैंने इसे ट्राई करानी है। उसके बाद टी इस्लाम, एच मुराद और एस शकील, मुझे यही तीन प्लेयर बढ़िया लगे। मेरे पास एक ऑप्शन था कि मैं ई सनी को लेकर जाऊं, बट एस शकील की कंसिस्टेंसी को देखकर भैया मुझे ई सनी को ड्रॉप करना पड़ा, नहीं तो मैं ई सनी को लेकर जाता। पिछले मुकाबले में इबादत हुसैन भी खेला, इबादत हुसैन आपको इंटरनेशनली भी खेलता हुआ दिखा है। इबादत हुसैन को आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट वही है ग्रैंड लीग के ऑप्शन हैं, स्मॉल लीग के नहीं। अब आप ही के सामने ना मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बदलनी है। अ, अभी के लिए मैंने आर इस्लाम को दे रखी थी, आर इस्लाम को मैं वाइस कैप्टनसी दूंगा, कैप्टनसी दूंगा मैं एन हुसैन को। तो मेरी ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अब फिक्स है। हाँ, अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
सबसे पहली टीम की अगर आप बात करो कैप्टनसी यहाँ पर है Ashraful, vice captaincy T Hasan, फिर उसके बाद Islam, N Hussain, S Ali, T Hariday, S Hasan, S Khan, उसके बाद A Afiq, T Islam, S Shakeel और यहाँ पर अगर आप देखो एच मुराद। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league favourable team है, बट रिस्की टीम है ये वाली, तो देखकर चलना अगर इस टीम को लगाना है नहीं लगाना। दूसरी team purely grand league favourable team है, S Ali as a captain है, Afiq as a vice captain, Nurul Hasan, उसके बाद है मशरफ, टी हसन, आर इस्लाम, उसके बाद जेड रहमान, टी हरिडे, उसके बाद है शुवो, टी इस्लाम और यहाँ पर एच मुराद। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। तीसरी और आखिरी टीम की अगर आप बात करो कैप्टेंसी जो यहाँ पर दे रखी है वो दे रखी है अनुसैन को vice captaincy, R Islam, M Ashraful, उसके बाद यहाँ पर S Ali, T Hasan, S Khan, T Hafiq, उसके बाद नूरुल हसन आपके पास है, टी इस्लाम, एस शकील और यहाँ पर एच मुराद। पूरी की पूरी टीम आपके लिए, मेरे लिए मेरी स्मॉल लीग की टीम है, आप कहाँ ट्राई करने वाले वो आपके ऊपर है, बट मैं अपने लिए स्मॉल लीग में लगाने वाला हूँ। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।